क्या आप सब लोगों को भी अपने जॉइंट में बहुत दा समस्या रहती है आप सब लोग चल फिर नहीं पाते गुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है या फिर हड़ी के किसी भी जॉइंट में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है सियाटिका की प्रॉब्लम है, सर्वाइकल की प्रॉब्लम है, या फिर आर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, या फिर रूमेराइटिस की प्रॉब्लम है लेकिन इससे पहले कि मैं इस वीडियो पर आगे चलूं। उससे पहले, अगर आप पहली बार मेरी वीडियो बर आये हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करके शेयर भी कर देना और जब यह वीडियो पूरे को पूरे देख लो तो कमेंट करके बताना कि आप किस सिटी से हैं और आपका क्या नाम है तो चलो वीडियो को शुरूर करते हैं मैं हूँ रशना और स्वागत करती हूँ आप सब का अपनी एक और नई वीडियो है यह है जॉइंट पेन के उपर गठिया के उपर और ऐसे बहुत सारे बीमारियां होती है जिसे सर्वाइकल होता है सियार्टिका होता है आर्थराइटिस है रूमेराइटिस है जिसकी वज़ कम रेट में मार्केट में अविलेबल है हंडेट परसेंट बिल्कुल नो साइड एफेक्ट वाला है क्योंकि एक होमेपाथी की दवाई है जो मैं आज आपको पताऊंगी एक सीरफ है होमेपाथी का जिसको हर को यूज कर सकता है और खास तोर से जिनकी एज 30 प्लस 40 प्लस ह जोचुगे ना उनके लिए यह सीरफ बर्दान है इसको मैं खुद यूज करती हूँ अभी मैं आपको दिखाऊंगी क्योंकि मुझे आप सबको पता ही है कि मुझे स्याटिका की दिक्कत है मुझे स्लिप डिस्की भी दिक्कत है मुझे सर्वाइकल की दिक्कत है और साती सा जैसे मुझे काफी हेल्प मिली है तो मैंने सोचा आप सब लोगों तक भी इसको शेयर करूं लेकिन इसको शेयर करने से पहले मैं आपको एक बहुत चोटी सी स्टोरी सुनाना चाहती हूं अपनी नानी की जिनकी एज 95 एर है जिनसे मुझे इस दवाई के बार में पता चला इसा आप लोग मस समझना कि मुझे इसका कोई प्रोमोशन का आपर मिला या फिर मैं किसी इसके साथ कोई कोलाइबरेशन वगरा कर रही हूं ऐसा कुछ नहीं है यह मैं परसनल यूज कर रही हूं और मैं आप सब लोगों की हेल्प करने के लिए ही वीडियो को बनाती हूं इसलिए मैंने सोचा आप सब लोगों तक यह वाली बार पहुंचाई जाए तो प्रोड़क्ट यह है अब इसके बार में डिटेल में बताऊंगी सबसे पहले छोटी सी स्टोरी सुर लो ठीक है आज से दो साल पहले मेरी जो नानी है जिनकी एज 95 वो अपने बाथरूम में नहाते वग फिसल गई थी तब उनकी एस 93 थी ठीक है और उनको हिप इंजरी हुई थी हालाकि मेरी नानी उपने जीवन में बहुत ज्यादा चली फिरी है और डॉक्तर ने उनको बोल दिया था कि उनकी बॉड़ी में जो कैशियम है वो माइनस हो चुकी है माइनस का मतलब नॉर्मल कंडिशन होती है जिसको हम जीरो या न्यूटर बोलते हैं उससे भी कम है इतनी जादा डैफिशेंसी थी उनकी बॉड़ी के अंदर कैशियम की जिसकी वज़े से उनकी जो बोंस थी वो बहुत यदा वीक थी जिसकी वैसे उनको चलने फेडने में बहुत यदा द बड़ी मुश्किल से जुड़ती है यह आप सब लोगों को पता है जैसे से मारी एज बढ़ती जाती है मारी बोंड डैंसिटी बहुत ही ज़दा कम होती जाती है और बहुत ज़दा समस्या होती है फिर उसके बार अगर कोई हड़ी तो उसे जुड़ने में लेकिन उस वक् बताया था किसी ने बैसे मैं बराबर में इसका फोटो भी लगा दूगी और इसका नाम भी अच्छे से आपको बता दूगी यह एक होमियोपैती का सीरप है 100% सेफ है यह सीरप मेरी नानी ने काफी महीनों तक पिया और इसकी वज़ह से वो इस एज में भी जबकि उनकी ब पैर उनकी बहुत ज़दा सूजे रहते हैं उनको भी चलने फिरने में बहुत ज़दा समस्या होती है वो उठ बैट नहीं पाती है अगर जमीन पर एक बार बैट गही तो उनको यह सीरप मेरी नानी से पता चला मेरी मम्मी ने से यूज किया वो अभी भी यूज कर रही है उनको बहुत ज़दा है और जब मैंने उनको पनी समस्या के बार में बताए कि मम्मी हमें तो अभी से इसी एज में यह समस्या शुरू हो गई है तो मेरी मम्मी ने यह मुझको बताया और मैंने इसको यूज किया आप देख रहे हो यह बोतल आदी खाली हो चुकि मैंने इस को पिया है मुझे बहुत आरा मिला है तो मुझे बहुत ज़्याइक्स फील हुआ है जो मैंने सुचा आप सब लोगों के साथ शेयर करती हूं इस सीरब का नाम है रहा कुर प्लस ठीक है और यह अर्थराइटिस और नुमिराइटिस के लिए इसमें बहुत सारी होमेपैतिक कि जो है मैडिसन सफड़ी हुई है जो मार्केट में अलग से भी अविलेबिल हो जाती है बट यह उसका एक कॉंबो है टोटल मैं आपको काउंट करके बताऊं तो एक तो ती चार पाँ छे साथ ता ता तो तो पंदरा इसमें टोटल 15 यानि की पंदरा जो है वो मदर की लेती ठीक है अब मतलब आप जहां से भी लो आपका जो है शॉप की पर आपको कितना परसेंट काट कर देता है इसके पर डिपैंड करता है हो सकता है यह आपको ओनलाइन इतने की ही मिले 360 की या फिर आपको कहीं आप किसी ऐसी शॉप से लो जो है आपको 360 की मिले बट क् इसको आप दिर में दो या तीम बार यूज़ कर सकते हो, दो दो ढखकन, थोड़ा सा साधा पानी के साथ, और जितनी भी होमेपैती की दवाईयां होती हैं, इसको आपको चीनी मिट्टी के बरतन में ही यूज़ करना चाहिए, क्योंकि वो कोई भी रियक्शन नहीं करते किसी और इसको पी ले रहा, इसको आप दिन में दो से तीन बार यूज़ कर सकते हो, आफ्टर मील, जैसे ब्रेक्फस्ट किया उसके घंटे बाद भी आदे घंटे बाद ले लिया, आफ्टर लंच और आफ्टर डिनर, आदे घंटे बाद आप इस वाली दवाई को ले सकते हो, एक-दो दिन की इस्तमाल में ही आपको इसका असर दिखने लगेगा, अगर आप बहुत ज़्यादा दर्द से पीडित हो, तो आपको बहुत ज़्यादा रलाक्स मिलेगा, और अभी थैंक्यू मत बोलिए, पहले इसे मार्केट से मंगाईए, यूज़ कीजिए, जब आपक जोईंट के लिए बर्दान हैं यह सब लोगों तक पहुंचे और सब लोग इसको यूज़ कर सकें, तो मेरे इस मकसद में प्लीज मेरी मदद कीजिए, इस दबाई को सब लोगों तक शेयर कीजिए, सब लोगों तक पहुंचाईए, जिस्ते की घर बैठे बैठे ही, आप स जब तक ही वर्क करती हैं जब तक आप उन दबाई को खाते हैं लेकिन इसका फैक्ट बहुत अच्छा है, दीरे दीरे आपकी बॉड़ी की जॉइंट को बिल्कुर ठीक कर देगा, उनमें जो भी समस्य आई उसको ठीक करेगा, इसमें बहुत सारी दमाईयां हमें पैती की जो कि जड़ से आपके जॉइंट प्रॉब्लम को बिल्कुर ठीक कर देंगी, तो आपको ये वीडियो आज की बहुत अद़ पसंद आई होगी और आपके लिए बहुत यादा हेल्पुल रही होगी, तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना इस वीडियो को जादा से जादा लोगों तक शेयर कर देना जिससे सब लोग अपने जॉइंट प्रॉब्लम को घर बैटे बैटे ठीक कर सकें, तो मैं चलूंगी, मिलूंगी आपसे नेक्स वीडियो में अपना नाम और अपनी सिटी का नाम जरूर कमेंट कर द बाइ बाइ